हरे कृष्णा। भगवत गीता की इस वीडियो में हम शुरू करेंगे 18वें अध्याय का पहला श्लोक। हम देख रहे हैं कि 18वें अध्याय के ऊपर जो टाइटल है वो है उपसंहार, संन्यास की सिद्धि। उपसंहार को इंग्लिश में बोलेंगे कंक्लूजन। यानी अब हम भगवत गीता के अंतिम चरण में पहुंच गए हैं, 18वां अध्याय। सबसे पहले तो आपको इस बात की मुबारकबाद कि आप पहले अध्याय से हमारे साथ बने हुए हैं और अब 18वें यानी अंतिम अध्याय में हम पहुंच गए हैं। प्रभुपाद जी जब पहले श्लोक की व्याख्या कर रहे हैं तो बोल रहे हैं कि इस अध्याय में भगवान ने आमतौर पर कोई नया ज्ञान नहीं दिया है। जो 17 अध्यायों में ज्ञान दिया है उसी को एक तरह से दोबारा से ब्रीफ किया है लास्ट में। जैसे कि कुछ अच्छे टीचर्स करते हैं कि कोई भी लेक्चर जब वो करते हैं तो एंड में उस दिन क्या पढ़ाया उसको भी थोड़ा सा लास्ट में ब्रीफ कर देते हैं। तो नेचुरली भगवत गीता आप जानते हो कि महाभारत के युद्ध की शुरुआत में हुई, तो ऐसा नहीं है कि ये कोई डिस्कशन बहुत दिनों तक चला था, ये एक बार में डिस्कशन खत्म हो गया था। सो भगवान ने 17 अध्यायों में अर्जुन को समझाया और फिर लास्ट में उसी चीज़ को संक्षिप्त विवरण करके 18वें अध्याय में भगवत गीता एक तरह से खत्म हुई थी। फिर भी इसको हमने जो टाइटल दिया है प्रभुपाद जी ने वो है संन्यास की सिद्धि। संन्यास क्या है, यानी कि क्या होता है इस दुनिया से अपने आप को थोड़ा सा अलग कर लेना, इस दुनिया से थोड़ा सा एक तरह से विरक्ति, त्याग और इस तरह की फीलिंग्स को डेवलप करना। थोड़ा उस विषय पर इस चैप्टर में डिस्कशन ज़्यादा आएगा। यहीं से शुरू हो रहा है अर्जुन उवाच। अर्जुन प्रश्न पूछेंगे और फिर उसके बाद भगवान उसका उत्तर देंगे। सो, सबसे पहले यहाँ पर यही है, अर्जुन ने कहा, हे महाबाहु, मैं त्याग का उद्देश्य जानने का इच्छुक हूं। क्या पूछा अर्जुन ने? ये 18वां अध्याय शुरुआत कर रहे हैं। अर्जुन जी हमेशा एक प्रश्न करके अध्याय की शुरुआत कर देते हैं और फिर भगवान, आप तो जैसे मैंने कहा 18वें अध्याय तक समझ ही गए हैं, हमेशा अर्जुन उवाच के बाद श्री भगवान उवाच आ ही जाता है, भगवान उनके प्रश्न का तुरंत उत्तर देते हैं। सो अर्जुन ने कहा, हे महाभाव, मैं त्याग का उद्देश्य जानने का इच्छुक हूं, यानी मैं जानना चाहता हूं कि त्याग का उद्देश्य क्या है। और हे केशी निषूदन, हे ऋषिकेश, मैं त्याग में जीवन यानी संन्यास आश्रम का भी उद्देश्य जानना चाहता हूं। सो क्वेश्चन क्लियर है कि त्याग और संन्यास, इनमें क्या फर्क है। भगवान मुझे क्लियरली बताइए जिससे मुझ में कोई संशय ना रहे।
त्याग और संन्यास। देखा जाए तो दोनों में एक से ही शब्द लगते हैं, बट अभी थोड़ा थोड़ा इसमें हल्का सा जो डिफरेंस है उसको हम आने वाले श्लोकों में चर्चा करेंगे। भगवान ने यहाँ पर बड़ा क्लियरली जो है आगे चल के त्याग और संन्यास को एक्सप्लेन किया है। अब यहाँ पर एक आखिरी जो पैराग्राफ है ये भी मैं थोड़ा सा ले रहा हूँ इस बार, कि यहाँ पर अर्जुन ने भगवान को एक तो कहा केशी निषूदन और एक का हे ऋषिकेश। तो ये दो शब्दों का जो है इस्तेमाल इस श्लोक में अर्जुन जी ने भगवान को पुकारने के लिए किया। सो प्रभुपाद जी ने इसको एक्सप्लेन करते हुए लिखा है कि ऋषिकेश और केशी निषूदन ये दो शब्द महत्वपूर्ण हैं। ऋषिकेश कृष्ण हैं, समस्त इंद्रियों के स्वामी, ये हमें मानसिक शांति प्रदान करते हैं। तो अर्जुन उनसे प्रार्थना कर रहे हैं कि वे सभी बातों को इस तरह संक्षिप्त कर दें जिससे वह समभाव में स्थिर रहे। एक बार वो दोबारा से, जैसे होता है ना क्लास खत्म होने से पहले री कंफर्म कर लेना चाहता है अपनी सब नॉलेज को, और उसके मन में अगर कुछ संशय है तो ये संशय भी असुर के समान है, राक्षस के समान है। इसीलिए वह कृष्ण को केशी निषूदन कहकर संबोधित करता है। केशी अत्यंत दुर्जय असुर था जिसका वध कृष्ण ने किया था। अब अर्जुन चाहता है कि वे उसके संशय रूपी असुर का वध करें। तो एक तरफ अर्जुन भगवान श्री कृष्ण से मानसिक शांति चाहता है कि अब मन स्थिर हो जाए और युद्ध किया जाए, जो उसका इस समय प्रेजेंट काल में तो युद्ध ही शांति है, क्योंकि एक तरह से उसका जो मन विचलित हुआ था वहीं से भगवत गीता की शुरुआत हुई थी। सो इसलिए उसने भगवान को ऋषिकेश कहकर पुकारा। और संशय, प्रभुपाद जी लिख रहे हैं, हमारे जीवन में अगर किसी भी चीज़ को लेकर संशय आ जाए तो वो भी अपने आप में एक पूरा राक्षस ही है। सो संशय को दूर करने के लिए अर्जुन भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि आप जैसे एक राक्षस को आपने मारा था तो मेरे इस संशय रूपी राक्षस का वध कर दें। इसीलिए यहाँ पर अर्जुन ने भगवान को केशी निषूदन कहकर पुकारा है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में फिर हम भगवान के जवाब के साथ डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। हरे कृष्णा।